Hello friends, good evening. मेरा नाम है जाबिर और आप देख रहे हैं Jabir medical help. कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम Melas Alfa Cream के बारे में बात करने वाले हैं। प्रोडक्ट का नाम, कंपोजिशन, किस कंपनी का प्रोडक्ट है, क्या Uses हैं, क्या प्राइस है, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, तो सबको जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा प्लीज़। देखिए फ्रेंड्स, क्रीम का नाम है Melas Alfa Cream, जो कि टेन ग्राम में मार्केट में अवेलेबल है और इसको मैन्युफैक्चर कर रही है मेडी मेडी add health care private limited company, ठीक है। और इसके दस, दस ग्राम का कीमत रहता है अस्सी रुपये, एट्टी रुपीज़। ये डिस्काउंट में आपको पचास साठ रुपये के आसपास नज़दीकी मेडिकल केमिस्ट से आसानी से मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसका कंपोजर रहता है हाइड्रोक्रोइन और ट्रिट्रॉन, tretinoin और mometasone furoate cream, ठीक है। ये एक तरह का स्टेरॉइड क्रीम है। इसका सिंपली इस्तेमाल किया जाता है चेहरे पर या शरीर पर कहीं पे भी अगर दाग धब्बे हैं, झाइयाँ हैं, दाग धब्बे हैं, पिंपल्स हैं, या फिर चोट की वजह से मुंह काला हो गया है, या फिर चोट की वजह से मुंह पे कहीं पे काले धब्बे हो गए हैं, तो उन सभी कंडीशन में Melas Alfa Cream को इस्तेमाल किया जाता है। डॉक्टर दाग धब्बे में इसको बहुत ज़्यादा एडवाइस करते हैं। बहुत सारी कंपनियों की ये इस कंपोजिशन में क्रीम आती है, बहुत सारी कंपनियों की आती है, लेकिन कुछ कुछ क्वालिटीज़ बेस्ड प्रोडक्ट है, कुछ अच्छे प्रोडक्ट नहीं है। लेकिन Melas Alfa Cream अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट है। ये बहुत सालों से मार्केट में अवेलेबल है, बहुत सारे डॉक्टर्स एडवाइस करते हैं। तो दोस्तों, hydroquinone, tretinoin और मोमोस्ट्रिन, मोमोस्टोन क्रीम का आ, ये एक स्टेरॉइड क्रीम है। जैसे आप इसको चेहरे पर लगाएंगे इफेक्टिव एरिया पर, आपको चेहरे पर दाग हैं, धब्बे हैं, झाइयाँ हैं, मुहांसे हैं, पिंपल्स हैं, ये चोट की वजह से आपको कहीं पे लाल आ, लाल आ, दाने भी हैं, या फिर चोट की वजह से काले धब्बे हो गए हैं, तो आप इस क्रीम को इफ़ेक्टिव एरिया पर लगा सकते हैं। तो जैसे ही आप लगाएंगे तो आपको पाँच से दस दिन के अंदर अंदर रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। कुछ बातें का आपको ध्यान रखना चाहिए। ये क्रीम सिर्फ आपको रात रात में ही लगानी चाहिए, दिन में आप इसको नहीं लगा सकते। और ये क्रीम डॉक्टर के सलाह से ही इस्तेमाल की जाती है। प्रेग्नेंट लेडीज़ इस दवा को इस्तेमाल नहीं कर सकते, नहीं कहीं पे भी फेस पे कहीं पे भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। आप देख सकते हैं ये दस ग्राम में मार्केट में अवेलेबल है और ये दवा आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। इस क्रीम को आप नज़दीकी मेडिकल केमिस्ट से भी आसानी से ले सकते हैं, ठीक है। और इसके साथ एक कार्ड आता है, इसको आप ये इंग्लिश लैंग्वेज में इसमें सब कुछ अच्छे से दे रखा है, इसके बारे में आप इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। वैसे मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हर जानकारी अच्छे से दे दूंगा। ये केवल फॉर एक्सटर्नल यूज़ ओनली है, इसको केवल बाहरी अंगों पर लगाया जाता है, ठीक है। जिन लोगों को, कुछ लोग इसको अपना चेहरा गोरा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि इन्होंने किस दो क्रीम इस, दो पीस इस्तेमाल किया, तीन पीस इस्तेमाल किया। इस्तेमाल करने के बाद अगर आपको आपके चेहरे पर जलन होती है, लाल दाने होते हैं, मुंह आपका चेहरा आपका लाल होता है, तो ऐसी कंडीशन में आपको इसको बंद कर देना चाहिए। अगर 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 आपको कुछ नहीं हो रहा है तो आप इसको लगा सकते हैं और मैक्सिमम तीन या चार पीस से ज़्यादा इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ये स्टेरॉयड क्रीम है। इससे आपको जैसे आप लगाएंगे तो इसका साइड इफ़ेक्ट सबसे बड़ा यही रहता है कि इसको छोड़ने के बाद मुंह लाल हो जाता है और स्किन पतली हो जाती है, स्किन कमज़ोर हो जाती है। उस पर जैसे ही आप हाथ भी लगाएंगे तो आपको स्किन पे आपका हाथ भी बहुत भारी लगेगा, इतनी स्किन पतली हो जाती है इन स्टेरॉयड क्रीमों से। तो दोस्तों ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, किसी कंपनी ने मुझे नहीं बोला कि आप अल्फ़ा क्रीम के बारे में बताओ। मैं सिर्फ अपने व्यूवर्स को बताना चाहता हूँ कि Melas जैसी क्रीमें हैं तो अच्छी क्वालिटी की, लेकिन प्लीज़ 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 आप इस क्रीम को अपना चेहरा गोरा दिखाने के लिए इस्तेमाल ना करें। कुछ लोग छः छः महीने साल साल तक इस्तेमाल करते हैं, जैसे ही छोड़ते हैं पहले जैसे भी नहीं रहते हैं, और जैसे ही छोड़ते हैं फिर बोलते हैं सर प्लीज़ आप कुछ सॉल्यूशन बताओ, इस क्रीम से तो मेरा पहले जैसा भी रंग नहीं रहा, काला हो गया है और साइड इफ़ेक्ट हो गया है, एलर्जी होती है मुंह पे। तो दोस्तों कुछ लोग पहले तो गलती यही करते हैं कि किसी डॉक्टर की सलाह नहीं कर लेते हैं। सभी सभी यूट्यूबर्स आपको अच्छा सपोर्ट नहीं करते। कुछ यूट्यूबर्स आपको यूट्यूब पे वीडियो आप देखते हैं तो आपको बोलते हैं कि इससे कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा, इसको लगा लीजिए, ये आपको पाँच दिन में चेहरा गोरा कर देगी, सबसे अच्छी क्रीम है, इससे अच्छी कोई क्रीम नहीं है, ये आप ख़रीदो, इसको लगाओ, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ, कोई ये स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये सिर्फ आपकी आ, आपकी सुरक्षा के लिए मैं अब आपको बता रहा हूँ। डॉक्टर की सलाह लें फिर इसको इस्तेमाल करें, चमड़ी वाले डॉक्टर से सलाह लें फिर इसको इस्तेमाल करें, ज़्यादा लंबे समय तक इस्तेमाल नहीं कर सकते। प्रोडक्ट बता दिया, कंपोजिशन बता दिया, किस कंपनी का प्रोडक्ट है ये बता दिया, यूजेस बता दिया, प्राइस मैंने बता दिया, डोज रहती है सिर्फ हल्के हल्के हाथों से। पहले अपने हाथों को साबुन से अच्छी तरह धोए और अपने चेहरे को पानी से धोए, कोई फेस वॉश ना लगाए, कोई कुछ भी कोई साबुन ना लगाए।
पानी से धो करके, सिंपल पानी से धो करके किसी भी कपड़े से मुंह को साफ ना करें। जैसे ही आपका चेहरा पाँच या दस मिनट बाद सूख जाता है तो रात को बेड पे जाने से तीस मिनट पहले इस क्रीम को लगाएं। और इस क्रीम को लगाने के बाद आपको धूप में नहीं निकलना है, सिर्फ रात रात को लगाना है। और जैसे ही आप अपने रूम पे सोएंगे तो आप लाइट भी ऑफ करें अपने रूम की। साइड इफ़ेक्ट रहते हैं इस क्रीम को लगाते हुए, आपको स्किन पतली हो सकती है, लाल दाने हो सकते हैं और चेहरा लाल हो सकता है और चेहरे में झंझनाहट हो सकती है, चेहरे की चमड़ी पे एलर्जी हो सकती है, रिएक्शन हो सकता है। ये इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। तो दोस्तों बार बार यही कहूँगा कि अपना चेहरा गोरा करने के लिए Melas जैसी क्रीमों का इस्तेमाल ना करें। बाकी कुछ रहता है मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर करें। और महत्वपूर्ण बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना चाहिए। क्रीम एक्स क्रीम लेते समय एक्सपायरी डेट का विशेष ख्याल रखें, बच्चों की पहुँच से दूर रखना चाहिए और मेडिसिन का ओवरडोज नहीं लेना चाहिए, बिना डॉक्टर के सलाह से ये आप इस्तेमाल ना करें। ये इन्फॉर्मेशन आपकी जानकारी के लिए, सेल्फ मेडिकेशन ना करें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने सब कुछ अच्छे से दे रखा है, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, ठीक है, थैंक यू।